तो hello guys, welcome back to one new vlog. So guys I hope आप सब अच्छे होंगे। और गाइस जैसा कि आपको पता है मेरे 2 दिन व्लॉग नहीं आए, उसका रीज़न ये है कि गाइस आपको पता है मैं प्रीवियस व्लॉग जो डाला था वो था मेरे रीवा का और मेरे भैया का जो है बर्थडे सेलिब्रेशन था, तो इसी के बेसिस पे अपन गए थे रीवा। और गाइस अब मैं वापस आ चुका हूँ जबलपुर। तो गाइस मैं पहले की जो ब्लॉग में आपने देखा होगा रीवा के पहले वाले ब्लॉग में, उसमें मैं कुछ पंडाल के दर्शन आपको कराया था अपने जबलपुर के, जो कि आपको पता है जैसे ganesh chaturthi चल रही है, 2 दिन और बचे हैं, उसके बाद होना है विसर्जन, तो वो भी आपको दिखाएंगे। और गाइज आज अपन चल रहे हैं फिर से हमारे जाने के बाद रीवा, और यहाँ पे और भी बहुत सारी प्रतिमाएं रखाई गई हैं। तो चलिए चलते हैं और देखते हैं कितने सारे बप्पा रखाए गए और अलग अलग पंडाल के आज आपको दर्शन कराएंगे। जितने भी प्यारे प्यारे, मतलब जितना भी अपने से हो सकेगा, जितना भी अपन कवर कर पाएंगे उतना आपको दिखाएंगे। सो गाइज चलिए चलते हैं। और गाइज जो लोग भी चैनल पर नए आ रहे हो प्लीज़ यार सब्सक्राइब का बटन जरूर दबा देना, उससे आपको जो भी हम नए नए ऐसे ब्लॉग्स लाएंगे तो आपको अपडेट मिलती रहेगी। नोटिफिकेशन को भी आप ऑन कर लीजिएगा, तो उससे आपको अपडेट मिलता रहेगा जब भी हमारे नए ब्लॉग आएंगे ऐसे टाइप के। तो चलिए चलते हैं। और गाइज आप लोग चैनल पे एंड तक बने रहना, और सॉरी वीडियो पे एंड तक बने रहना। और तो चलिए चलते हैं और दिखाते हैं आपको।
सो गाइस आज की जो पहली मूर्ति अपनी स्टार्ट हो रही है वो कि जो कि अपने दो रूप में है, अपने जो गणेश जी जो कि हैं, दिखा सकते हैं आपको हम। देखिए दो रूप में अपने जो गणेश जी हैं, जो कि एक है अपने हनुमान जी के रूप में और एक अपने गणेश जी के रूप में। और गाइस जो ये मूर्ति है मैं आपको दिखाया था मेरे प्रीवियस ब्लॉग में, बाकी इनका आगमन मैंने दिखा पाया था क्योंकि मैं यहाँ पे नहीं था। तो पहला जो पंडाल दर्शन है आज का वो इन्हीं का है और इनको बोला जाता है गोरखपुर के राजा। और जैसे ही आप शास्त्री ब्रिज से नीचे उतरोगे, जैसे ही चौराहे के जस्ट सामने इनकी जो प्रतिमा है वो रखी गई है। और गाइस इनकी जो प्रतिमा है बहुत ही शानदार और बहुत ही अद्भुत बनाई गई है। इस साल की सबसे बेस्ट प्रतिमा है ये, क्योंकि ये दो रूप में आपको देखने को मिलेगी और ऐसी प्रतिमा आपको जबलपुर में कहीं देखने को नहीं मिलेगी, केवल यहीं पे देखने को मिलेगी। बाकी आप देख सकते हैं जो नीचे है जो अपनी जो है गणेश जी का मतलब जो रूप है, ऊपर जो है अपने हनुमान जी का रूप है, बार बार आपको मैं बता रहा हूँ। और इनकी जो मतलब शरीर के मतलब जो बनावटी की गई है वो पूरा देख सकते हैं, जो बॉडी वॉडी इनकी खतरनाक तरीके से हनुमान जी के रूप में बनाई गई है। और बाकी यहाँ पे नीचे एक छोटे से गणेश जी और हैं और बानर जी की सेना है यहाँ पे, और बाकी उधर अपने मूसक राज जी हैं। और गाइस बहुत ही शानदार मूर्ति दिखाई गई है। तो चलिए आपका इसका सिनेमैटिक दिखाते हैं।
हे गजानन तू आदीश्वर, तू परमेश्वर, तूच ईश्वर। सकल जगाचा तारणहार तू या विश्वाचा।
सो गाइस आज का था अपना ये पहला पंडाल का दर्शन, जो कि बहुत ही अद्भुत मूर्ति आपको लगी। बताना आप कमेंट्स में आपको ये मूर्ति कैसी लगी। तो चलिए चलते हैं अब दूसरे पंडाल की तरफ। और जय श्री राम, जय हनुमान और जय गणेश जी की। तो चलिए चलते हैं दूसरे पंडाल की तरफ।
तो गाइस आ चुके हैं आज की दूसरा पंडाल है अपना, वो दिखाने आपको। और देखिए ये भी बहुत प्यारी बप्पा की जो अपनी मूर्ति है वो बनाई गई है और बहुत ही अद्भुत बनाई गई है। तो आइए पहले सबसे पहले जगह पूछते हैं और ये कहाँ पे स्थित है, आप यहाँ पे मतलब कहाँ पे आके देख सकते हैं। बाकी यहाँ पे आज प्रसाद वितरण भी चल रहा है, तो आइए पूछते हैं। तो ये जगह बताओ कहाँ पे और ये कौन सी जगह है ये बता दो।
ये गोरखपुर पंसारी मोहल्ला है। समिति का नाम गज केसरी है।
ठीक है, और बप्पा का क्या नाम है, मतलब कौन से बप्पा ये बने हुए हैं?
ये गज केसरी है, समिति का नाम ये।
तो गाइस जैसा कि आपको बता दिए, और इस बार का जो पैटर्न बना है बहुत ही शानदार बना है। और बाहर की भी आप कलाकारी देख सकते हैं, एकदम पूरा इसरो वाला जो मतलब लोगो है वो दिया गया है। बाकी यहाँ पे गज केसरी गणेश उत्सव समिति है यहाँ पे, और बहुत ही शानदार मूर्ति है जो वो है, और कलाकारी जो है बहुत ही प्यारी की गई है। तो आइए आपको सो गाइस यही था आज का अपना जो दूसरा पंडाल। तो चलिए चलते हैं अब तीसरे पंडाल की तरफ। और यहाँ पे बाकी आपको लोकेशन बता दिए भाई ने, तो आप आके यहाँ पे देख सकते हैं। बाकी यहाँ पे आज प्रसाद वितरण चालू है, तो चलिए चलते हैं अब तीसरे पंडाल की तरफ। और गाइस ये मूर्ति आपको कैसी लगी आप कमेंट में बताना। और तो चलिए चलते हैं तीसरे पंडाल की तरफ। सो गाइस आ चुके हैं तीसरे पंडाल की तरफ। और गाइस यहाँ पे भी जो मूर्ति निकल के आई है बहुत ही शानदार निकल के आई है। जो अपने बप्पा है वो देख सकते हैं, एक पैर उनके हवा में और जो एक पैर जो अपने मूसक राज जी के ऊपर है। और मूसक राज जी भी बहुत ही बड़े और बहुत ही विशाल बनाए गए हैं। बाकी बप्पा बहुत ही प्यारे लग रहे हैं। तो आइए बताते हैं जगह कहाँ पे है और यहाँ पे कब तक बप्पा रहने वाले हैं, तो आइए बताते हैं। तो बताइए भैया,
ये पंडाल गोरखपुर धोबी मोहल्ले में बनाया गया है और ये समिति का नाम श्री आदर्श कला मंडल गणेश उत्सव समिति है।
और यहाँ पे बप्पा मतलब कितने दिन तक रहने वाले हैं और विसर्जन कब है ये भी?
वह विसर्जन 29 तारीख को समय 7 बजे।
ठीक है गाइस, तो बता दिए भैया 29 तारीख को है इनका विसर्जन, तो उससे पहले आप आके देख सकते हैं। तो गाइस यही था अपना आज का तीसरा मतलब जो पंडाल। अब चलते हैं चौथे पंडाल की तरफ और आप तब तक देखिए यहाँ के सिनेमैटिक्स।
पालनहार तू, मोदक प्रिय तू, मंगलदाता, भक्तांची कामना पुरविता। महाद्वार या नगरीचा तू,
सो गाइस आ चुके हैं आज का अपना चौथा पंडाल दिखाने, जो कि देखिए पहले आप मूर्ति देखिए कितनी प्यारी और बहुत ही अद्भुत बनाई गई है, मतलब बहुत ही अलग मूर्ति इस बार बनाई गई है। और अब ये जगह कहाँ है, कहाँ पे स्थित है, भैया से पूछ के हम आपको बताते हैं। तो भैया बताइए जगह कहाँ पे और समिति का नाम बता दीजिए,
ये गोरखपुर में है, गोरखपुर पटेल मोहल्ला, गोल्डन स्टार नवयुवक मंडल इच्छा पूर्ति गणेश है ये पूरे। ये विसर्जन इनका 2 अक्टूबर को है विसर्जन।
और इनका विसर्जन कब होना है ये भी आप बता दीजिए। गाइस इनका विसर्जन जो है 2 अक्टूबर को होना है, तो आप उससे पहले आके देख सकते हैं और मूर्ति देख सकते हैं, बहुत ही प्यारी निकल के आई है। तो आप कुछ सिनेमैटिक शॉट्स दिखाते हैं आके, और चलते हैं पांचवी मूर्ति की तरफ।
महाद्वार या नगरीचा तू, दैवत मुझा विनायका तू, दैवत मुझा
सो गाइस आज का पांचवें पंडाल के आपको दर्शन कराते हैं। और देखिए यहाँ पे जो श्री जागृति गणेश उत्सव समिति है उन्होंने इसको रखवाया है और बहुत ही शानदार मूर्ति ये भी लग रही है। और बाकी यहाँ की जो कलाकारी और जो इनका पंडाल बनाया गया है वो बहुत ही प्यारा लग रहा है मेरे को। बाकी यहाँ पे आज उत्सव भी होना है, शायद भंडारा वगैरह तो कल है यहाँ पे। और बाकी आप एक बार मूर्ति चेक करिए कितनी शानदार है। तो आइए अब इनके कुछ सिनेमैटिक्स दिखाते हैं आपको।
हे गजानन तू आदीश्वर, तू परमेश्वर, तूच ईश्वर। सकल जगा
और गाइज यहाँ पे अपना कुछ बैंड वैंड का कार्यक्रम होने जा रहा है और तो चलिए चलते हैं अपन अगले पंडाल की तरफ और इनको बोलते हैं गणपति बप्पा मोरया। तो चलिए चलते हैं अगले पंडाल की तरफ। तो गाइस आ चुके हैं एक और पंडाल की तरफ और यहाँ पे जो अपने बप्पा बनाए गए हैं बहुत ही शानदार, देख सकते हैं मूर्ति पूरी जो अपने बप्पा है वो काले और इनके जितने भी वस्त्र हैं वो गोल्डन में बनाए गए हैं और बहुत ही शानदार जो पैटर्न पंडाल का दिया गया है वो भी गोल्डन और ब्लैक का दिया गया है। तो बाकी प्रतिमा बहुत ही प्यारी लग रही है, आप लोग बताइएगा आपको प्रतिमा ये कैसी लगी और बाकी आप कमेंट्स में जरूर बताना आपको ये प्रतिमा यहाँ की कैसी लगी। मेरे को तो बहुत ही शानदार और बहुत ही अच्छी लगी ये प्रतिमा। तो चलिए कुछ सिनेमैटिक्स दिखाते हैं आपको यहाँ के।
सकल जगाचा तारणहार तू, या विश्वाचा पालनहार तू, मोदक प्रिय तू मंगल।
सो गाइस चलिए चलते हैं अब दूसरे पंडाल की तरफ। ये पंडाल की तो आपको मूर्ति कैसी लगी आप कमेंट्स में बताना। तो चलिए चलते हैं दूसरे पंडाल की तरफ। जय श्री राम, जय गणपति बप्पा। तो गाइस आ चुके हैं आपको फिर से एक और पंडाल के दर्शन कराने। और ये पहले तो आप सजावट देखो, यहाँ का ये जगह है अपनी जो सिविल लाइन है जहाँ पे साई मंदिर है वहीं पे ये अपना पंडाल है गणेश जी का। बहुत ही प्यारा जो बाहर का पंडाल है वो बनाया गया है और यहाँ का जो चौराहा है वो भी बहुत ही प्यारा सजाया गया है, जैसे कि आप देख सकते हो दूर दूर तक सजाया गया है। और जबलपुर में जैसा कि संस्कार धानी है ये, तो कोई भी उत्सव हो अच्छे से सेलिब्रेट होता है, अच्छे से सजा उजा के देख सकते हैं आप लोग। तो चलिए पास से बप्पा के दर्शन कराते हैं और सिनेमैटिक्स दिखाते हैं। और गाइज आज का अपना ये आखिरी पंडाल है, मतलब इसके बाद फिर कल से दिखाएंगे अपन और पंडाल के कवर करेंगे अपन। और देखिए कितनी शानदार और कितनी प्यारी मूर्ति जो है निकल के आई।
महाद्वार या नगरीचा तू, दैवत अमुचा विनायका तू, दैवत अमुचा विनायका तू। हे गजानन, हे गजानन।
सो गाइज यही था आज का अपना छोटा सा व्लॉग और I hope आपको व्लॉग पसंद आया होगा। तो गाइज अगर पसंद आया हो तो लाइक करिएगा, चैनल पे जो लोग भी नए हो यार प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हम ऐसे ही व्लॉग्स लाते रहेंगे आपके लिए। और जो लोग अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किए प्लीज़ यार फॉलो कर लो, क्योंकि मैं वहाँ पे अपडेट्स देता रहता हूँ। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके फॉलो कर सकते हो। और गाइज आपको कौन सी मूर्ति और कौन सा पंडाल सबसे प्यारा लगा? वैसे मेरे को तो सारे ही प्यारे लगे क्योंकि अद्भुत बने हैं सारे पंडाल। तो आप बताना कमेंट्स में आपको सबसे ज़्यादा कौन सा अच्छा लगा पंडाल। तो जल्दी मिलते हैं फिर किसी नए पंडाल और मतलब नए पंडाल के व्लॉग के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय माता दी, जय श्री राम। और गाइज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लेना। Bye bye, take care.